om shanti. आज का टॉपिक है Telepathy. हम इसे मनसा सेवा भी कह सकते हैं या हमारे मन के संकल्पों से किसी और के मन की सेवा कैसे करें। कई बार मुरलियों में आया है, परमात्मा कहते हैं अंतर्मुखता का अभ्यास बढ़ाओ, साइलेंस शक्ति का प्रयोग करो, एकाग्रता की शक्ति से आत्माओं का आह्वान करो, आत्माओं से रूह रिहान करो, उनके वृत्तियों को परिवर्तन करो, उन्हें श्रेष्ठ बनने की प्रेरणा दो। इस टॉपिक को क्लैरिफाई करने के लिए स्क्रीन पे बाबा के कुछ महावाक्य हैं। नाइनटीन एटी वन की एक मुरली में बाबा कहते हैं, पहले ज़माने में पंछियों द्वारा संदेश भेजते थे, जो संदेश देकर फिर वापस आ जाते थे। आपकी सेवा कौन सी है? वह पक्षियों द्वारा संदेश भेजते थे। आप संकल्प शक्ति द्वारा किसी भी आत्मा के प्रति सेवा कर सकते हो। संकल्प का बटन दबाया और वहां संदेश पहुंचा। जैसे अंतवाहक शरीर द्वारा सहयोग दे सकते हैं, वैसे संकल्प की शक्ति द्वारा अनेक आत्माओं की समस्या का हल कर सकते हैं। अपने श्रेष्ठ संकल्प के आधार से उन्हों के व्यर्थ व कमजोर संकल्प परिवर्तन कर सकते हैं। और नाइनटीन नाइंटी नाइन के एक मुरली में बाबा कहते हैं, यह वायरलेस, यह टेलीफोन जैसे यह साइंस का साधन कार्य करता है, वैसे यह शुद्ध संकल्प का खजाना ऐसे ही कार्य करेगा जो लंदन में बैठे हुए कोई भी आत्मा का वाइब्रेशन आपको ऐसे ही स्पष्ट कैच होगा जैसे यह वायरलेस या टेलीफोन, टीवी या जो भी साधन है। कितने साधन निकल गए हैं, इससे भी स्पष्ट आपकी कैचिंग पावर एकाग्रता की शक्ति से बढ़ेगी।
इन वाक्यों से सिद्ध होता है कि हम अपने मन के संकल्पों से किसी भी आत्मा को संदेश दे सकते हैं, परमात्मा अवतरण का संदेश दे सकते हैं, उनके वृत्तियों को चेंज कर सकते हैं, उनके कोई समस्याएं में हम उनको पॉजिटिव संकल्प की टचिंग दे सकते हैं। कई बार जीवन में हमारे सामने कुछ ऐसे व्यक्तियों से कनेक्शन होता है जिसमें हम कोई समस्या में वाणी द्वारा सॉल्व नहीं कर सकते हैं। कुछ मिसअंडरस्टैंडिंग्स ऐसे हो जाती हैं कि हम उन्हें वाणी द्वारा नहीं समझा सकते। इन परिस्थितियों में हम उनके मन की मनसा सेवा कर उनके मन के भाव को चेंज कर सकते हैं। यदि कोई हमारे प्रति नेगेटिव भी सोचता हो, हम उसे पॉजिटिव में चेंज कर सकते हैं। आप फील करेंगे कुछ ही दिनों के अभ्यास से वह व्यक्ति बिना कहे ही आपके प्रति उनके मन में शुभ भावना क्रिएट होगी, आपके प्रति उनका व्यवहार चेंज होगा, वह आपके प्रति स्वतः ही अच्छा सोचेंगे। कई बार ऐसे भी होता है कार्य व्यवहार में हमारे से न चाहते भी कोई मिस्टेक हो जाती है। उस कार्य की वजह से कई आत्माओं के नेगेटिव संकल्प चलते हैं। यह जो आत्माओं के नेगेटिव संकल्प चलते हैं, हम इनको भी यह मनसा सेवा से क्लियर कर सकते हैं। तो आज हम यह Telepathy का प्रयोग किसी एक आत्मा पे करते हैं। फॉर एग्जाम्पल, किसी आत्मा का हमारे प्रति कुछ नेगेटिव संकल्प चले हैं, वो चाहे आज चले हों या कई समय पहले चले हों, तो हम उसे तीन मिनट के प्रयोग से उनके वृत्ति को चेंज करेंगे। उनके मन में स्वतः ही हमारे प्रति शुभ भावना होगी, स्वतः ही दिल से वे दुआएं देंगे। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। एकाग्र करेंगे। मैं आत्मा, एक पॉइंट ऑफ लाइट, ज्योति स्वरूप, एक चमकता सितारा। शुद्ध संकल्प क्रिएट करेंगे। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ। फील करेंगे परमात्मा shiv baba ज्योति स्वरूप परमधाम में उनसे दिव्य शक्तियों का प्रकाश निकल मुझ में समा रहा है। संपूर्ण शक्तिशाली अवस्था में स्थित हो जाएं। निरंतर परमात्मा की किरणें मुझ में समाती जा रही है। मैं मास्टर सर्वशक्तिमान हूँ। अभी आंखों के सामने हम विजुअलाइज करेंगे वह आत्मा को जिनसे हमें कोई बात करनी है, कोई मिसअंडरस्टैंडिंग क्लियर करना हो, उनके मन का भाव चेंज करना हो। फील करेंगे मुझ आत्मा से एक प्रकाश निकल वह आत्मा में समाते जा रहा है। दिव्य शक्तियों का प्रकाश मुझसे निकल वह आत्मा को मिल रहा है। संपूर्ण एकाग्र हो जाएं इस स्थिति में। संपूर्ण शुभ भावना से मैं यह आत्मा को किरणें दे रहा हूँ। इन किरणों से इनके मन का भाव स्वतः चेंज हो रहा है। इनके मन में हमारे प्रति संपूर्ण शुभ भावना है। यह दिल से मुझे दुआएं दे रहे हैं।
इस स्थिति में हम यह आत्मा से बातें भी कर सकते हैं। जो भी मन का भाव हो हम उन्हें शेयर कर सकते हैं। इस अभ्यास से हम फील करेंगे जब हम कर्म में वह आत्मा के साथ आएंगे, स्वतः ही सब कुछ चेंज हुआ होगा, स्वतः ही वह हमारे प्रति पॉजिटिव ही सोचेंगे। इसी प्रकार हम अनेक आत्माओं को भी इमर्ज कर उन्हें कोई मैसेज दे सकते हैं, उनके वृत्तियों को चेंज कर सकते हैं, उन्हें परमात्मा अवतरण का संदेश भी दे सकते हैं। om shanti.